हेलो एवेबन, यू आ वाचिंग स्पोर्टस टाएगा, दिस इस अनुज खई क्रिकेट का स्चेडूल अनाउंस हो चुका है, पैक समर एक तरीके से आपको देखने को मिल सकती है वेस्ट इंडीज के लिए टीम्स डिटोर करेंगे, वेस्ट इंडीज का, वो है सौताफर का, अस्टेलिया और पाकिस्तान, यह आने वाले दो से तीन महीने में आपको वेस्ट इंडीज इन सभी टीम्स के साथ भिड़ती हुए नजर आएगी, सबसे पहले सौताफर का, वो दौरा करेंगी, वेस्ट इ एक्शन पार्क क्रिकेट हमको देखने को मिल सकता है आने वाले तीन से चार महीनों में, सबसे पहले बात करते हैं सौताफर का की जो की एक जून को पहुँच जाएंगे वेस्ट इंडीज, उसके बाद तस जून को अपना पहला T20 आई मैच खेलेंगे, साथ यसाथ पांच T20 आई और तीन वंडे अर तो ये जो दौरा शुरू होगा वो शुरू होगा 9 जुलाई से और जो है वो 24 जुलाई तक पूरी की पूरी वंडे फार्मेट के साथ सा T20 सीरीज जो है पूरी की पूरी की पूरी कंक्लूड हो जाएगी, इसके बाद आब आते हैं पाकिस्तान पे पाकिस्तान की टीम भी जो है पांच T20 के साथ साथ दो टेस्ट मैच खेलेगी, जुलाई के आखरी हफते में पूरी की पूरी सीरीज स्टार्ट होगी और बड़ी दिल्चस्प सीरीज हमको ये भी देखने को मिलेगी, क्योंकि West Indies ने भीते कुछ सालों में ठीक ठाक प तरीके से हमको क्रिकट का देखने को मिलने वाला है, हलागी आई पर सेस्पेंट हो गया है, काफी चीज़े जो है आपको नेगेटिव नजर आ ये कोविट के इस दोर में, लेकिन अभी ड़ी टीसी फाइनल होना है, एंग्डेन के खिलाफ सीरीज इंडिया ने खेलनी है, उसके बाद West Indies का भी शेडियूल आच चुका है, यानि कि South Africa, Australia और Pakistan का भी शेडियूल जो है, वो बिजी होने वाला है, आने वाले कुछ महीनों में, तो ये तो था शेडियूल West Indies का, उमीद करेंगे कि अच्छा जो है competition, हमको टीम्स के दोनों ही टीम्स, तीन हुई टीम् है, वो इन सभी टीम्स के बीच हमको देखने को मिले और कांटेदार मुकाबले हम उससे रूबरू हो, तो फिलाल तो इस वीडियो में इतना ही, आप बने रही है Sports Tagger के साथ.